Hello friends, welcome to my channel जय माता दी। इस वीडियो में आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ संतान सप्तमी की सरल पूजा विधि। तो आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, वीडियो को कहीं भी स्किप मत कीजिएगा। संतान सप्तमी का पर्व माताएं अपने बच्चों की लंबी आयु के लिए, उनकी उन्नति के लिए रखती हैं। संतान सप्तमी का व्रत भादौ माह के शुक्ल पक्ष की सप्तमी को रखा जाता है, जहां महिलाएं यह व्रत अपने बच्चों की उन्नति के लिए, उनकी लंबी आयु के लिए रखती हैं, वहीं यह व्रत संतान की प्राप्ति के लिए भी रखा जाता है। तो सबसे पहले इसके लिए हम जमीन को स्वच्छ कर लेंगे और उस पर हम चौक काट लेंगे। यह मैं अष्टदल कमल बना रही हूँ अक्षत से। आप यह अष्टदल कमल रंगोली वाले कलर से, हल्दी से या फिर आटे से भी बना सकते हैं। उसके बाद हमें चाहिए पूरा शिव परिवार। तो सबसे पहले हम भगवान गणेश का और भगवान भोलेनाथ का अभिषेक करेंगे। उसके बाद हम पूरे परिवार की विधिवत पूजा करेंगे। सबसे पहले मैंने गंगा जल से, उसके बाद कच्चे दूध से भगवान भोलेनाथ का और गणेश जी का अभिषेक किया है। मैंने भगवान भोलेनाथ और गणेश जी को अलग-अलग थालियों में विराजित किया है, जिसमें मैंने स्वास्तिक चंदन से बनाया हुआ है। ये मैंने अलग-अलग गणेश जी को और भगवान भोलेनाथ को क्यों स्थापित किया है, ये भी मैं आपको बाद में बताऊंगी। अब मैंने भगवान का शहद से अभिषेक कर दिया है। उसके बाद हम भगवान का फिर से गंगा जल से अभिषेक कर देंगे। उसके बाद हम स्वच्छ पानी से भगवान को शुद्ध जल से भी अभिषेक कराएंगे। अब हमने जो शिव जी का अभिषेक कराया है, उस पंचामृत को हम थोड़ा सा ग्रहण करेंगे, बाकी हम किसी पेड़ पौधों में या पवित्र जगह पर डाल देंगे। और गणेश जी का जो पंचामृत है अभिषेक का, उसे हम प्रसाद के रूप में ग्रहण करेंगे। इसीलिए हमने भगवान को अलग-अलग स्थापित किया था। अब हम भगवान गणेश का और भोलेनाथ का पीले चंदन से तिलक करेंगे, अक्षत चढ़ाएंगे और भगवान गणेश को हम एक हल्दी, एक सुपारी और कुछ पैसे दक्षिणा के रूप में अर्पित कर देंगे। अब हम भगवान भोलेनाथ को भांग चढ़ाएंगे, भगवान गणेश को धूप घास अर्पित करेंगे, पुष्प अर्पित करेंगे, भगवान भोलेनाथ को काले तिल, सफ़ेद भस्म अर्पित करेंगे और गणेश जी को और शिव जी को हम वस्त्र रूपी मौली भी अर्पित करेंगे। ये मैं आग के पत्ते भगवान भोलेनाथ को चढ़ा रही हूँ, जिस पे मैंने पीला चंदन लगा लिया है। यदि आपको बेलपत्र मिल जाए तो वो भी आप अवश्य चढ़ाइएगा। एक पान का पत्ता मैंने लिया है, जिस पे मैंने राम नाम लिखा हुआ है, इसे भी हम भगवान भोलेनाथ को अर्पित कर देंगे। इसके अलावा आप शिव जी को शमी पत्र, धतूरा, बेलपत्र, पुष्प, ये सारी चीजें भगवान को अर्पित कीजिएगा और कुछ दक्षिणा आप शिव जी को अवश्य चढ़ाइएगा। तो इस तरह से पहले हम भगवान गणेश की और शिव जी की पूजा कर लेंगे, उन्हें पुष्प अर्पित कर देंगे। उसके बाद जो हमने पार्थिव शिव परिवार बनाया है उसका भी हम विधिवत पूजन करेंगे। यदि आपके पास शिव परिवार पहले से है तो आप वो भी रख सकती हैं, नहीं है तो आप इस तरह से पार्थिव शिव परिवार बनाकर भी पूजा कर सकती हैं। पार्थिव शिव परिवार बनाकर पूजा करना बहुत ही पुण्यदायी, फलदायी होता है। तो मैंने ये पार्थिव शिव परिवार बना लिया है। अब हम भगवान का अभिषेक कर चुके हैं, शिव जी का भी अभिषेक कर चुके हैं, इसलिए यहाँ पर हम पार्थिव मूर्तियों का अभिषेक नहीं करेंगे। सबसे पहले हम दीपक जलाएंगे, भगवान को धूप दीप दिखाएंगे, उसके बाद हम भगवान का पूजन आरंभ करेंगे। अब हम सबसे पहले भगवान गणेश का पीले चंदन से और लाल कुमकुम से तिलक करेंगे। फ्रेंड्स, संतान सप्तमी की पूजा सामग्री का वीडियो मैं पहले ही चैनल पर अपलोड कर चुकी हूँ। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से आप वह वीडियो देख सकते हैं। भगवान गणेश को हम चंदन और कुमकुम लगाने के बाद भगवान भोलेनाथ का पीले चंदन से तिलक कराएंगे। भगवान भोलेनाथ को हम लाल कुमकुम नहीं लगाएंगे। अब हम माता पार्वती की लाल कुमकुम से मांग भरेंगे और माता को हम तिलक लगाएंगे। पूजा के लिए हमेशा इसी रिंग फिंगर का यूज करना चाहिए, भगवान का तिलक करने के लिए और पूजा में किसी भी शुभ काम के लिए। तो हमने यहाँ पे माता पार्वती की मांग भर दी है। अब हम सभी भगवान को अच्छत चढ़ाएंगे। अच्छत हमेशा सजे चढ़ाने चाहिए, टूटे नहीं होने चाहिए। इसके बाद हम भगवान को जो पुष्प लिए हैं वो पुष्प अर्पित कर देंगे। आप कोई भी पुष्प अर्पित कर सकते हैं जो आपको आसानी से मिल जाए। गेंदे के पुष्प भी आप अर्पित कर सकते हैं और चमेली के फूल भी आप अर्पित कर सकते हैं। उसके बाद जो हमने पुष्पमाला ली है वो भी हम सभी भगवान को अर्पित कर देंगे। मेरे मंदिर में जो गणेश जी और शिवलिंग विराजित हैं, मैंने उन्हीं का पंचामृत से अभिषेक कर दिया था। यदि आप संतान सप्तमी की पूजा में इस तरह का पार्थिव शिव परिवार बनाते हैं तो आपको शिवलिंग का और गणेश जी का पंचामृत से स्नान करना चाहिए। पूजा में जो भी मिठाई और फल हमने रखे हैं उसका भोग लगा दिया है भगवान को। अब हमने सात गांठों वाला जो धागा बनाया है इसकी भी हम पूजा कर देंगे। इसे हम धूप दीप दिखाएंगे और भगवान के चरणों में रख देंगे। बाद में ये धागा हम अपने लेफ्ट हैंड में धारण करेंगे। स्त्रियां लेफ्ट हैंड में धारण करेंगी और पुरुष इसे राइट हैंड में धारण करेंगे। इस व्रत को महिलाएं और पुरुष दोनों ही अपने बच्चों की लंबी उम्र के लिए, उनकी सुख शांति के लिए, समृद्धि के लिए, उनके ऐश्वर्य के लिए और उनकी उन्नति के लिए रख सकते हैं। अब हम गौरी माता को आलता लगा देंगे, मेहंदी लगा देंगे। जो चीज़ें हम गौरी माता को लगा सकते हैं वो थोड़ा-थोड़ा इस तरह से हम छुआ देंगे और बाकी की सुहाग पिटारी हम माता रानी को इस तरह से दान कर देंगे और बाद में उनके सामने रख देंगे। अब हमने पूजा के लिए जो ये भोग बनाया है, जिसमें हमने चौदह पूड़ी और पंचामृत बनाया है, इसमें से सात पूड़ी हम स्वयं खाएंगे। जो व्रत रखता है उसे खानी होती हैं।
और सात पूड़ी और पंचामृत किसी ब्राह्मण को दान देना होता है। हमने जो ये भगवान के भोग के लिए पंचामृत बनाया है, इससे भी हम भगवान का अभिषेक कर सकते हैं। तो इसमें से मैं सात पूड़ी निकाल कर एक साइड में रख लूँगी और जो सात पूड़ी बचेंगी उसमें से हम भगवान का भोग लगाएंगे और बाद में वह सात पूड़ी हम प्रसाद के रूप में ग्रहण करेंगे। ये सातों पूड़ी हमें एक बार में, एक टाइम में, एक जगह बैठकर ही खानी होती हैं। फ्रेंड्स, मैं इसी तरह से संतान सप्तमी की पूजा करती हूँ और मैं कलश स्थापना नहीं करती हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे कलश स्थापना करके नहीं दिखाई है। आप चाहें तो कलश स्थापना भी कर सकते हैं। अब हम भगवान का भोग लगाएंगे, गणेश भगवान का भोग लगाएंगे, माता गौरी का भोग लगाएंगे, उसके बाद हम शिवलिंग का भोग लगाएंगे। हमारी जो संतान सप्तमी की चूड़ी होती है उसकी भी हम पूजा कर देंगे। पहले ये संतान सप्तमी की चूड़ी तांबे की, सोने की और चांदी की बनती थी। मेरे पास ये तांबे की चूड़ी है और इसे मैं हर साल संतान सप्तमी पर पहनती हूँ। इसका भी विधिवत पूजन किया जाता है और संतान सप्तमी की पूजा में इसका विशेष महत्व होता है। यदि आपके पास नहीं है तो आप सात गांठों वाला धागा भी धारण कर सकते हैं, उसका भी विशेष महत्व है। तो मेरे पास दोनों ही हैं तो मैं दोनों ही धारण करती हूँ। कड़े का पंचामृत से स्नान कराने के बाद इसे भगवान के चरणों में रख देना चाहिए और भगवान से विनती करनी चाहिए। इसमें अपना आशीर्वाद भर दें और हमारे बच्चों को चिरंजीवी, यशस्वी, तेजस्वी बनाएं, उन्हें अच्छा स्वास्थ्य प्रदान करें। उसके बाद हमें भगवान की यह संतान सप्तमी की कथा पढ़नी चाहिए। अब हम हाथ में पुष्प लेंगे, कुछ अक्षत लेंगे, उसके बाद संतान सप्तमी की कथा पढ़ेंगे। कथा पढ़ने के बाद हमें यह पुष्प और चावल भगवान के चरण में समर्पित कर देना चाहिए। भगवान की आरती करनी चाहिए, धूप दीप दिखाना चाहिए। सबसे पहले हम भगवान गणेश की आरती करेंगे, माता पार्वती की आरती करेंगे और भगवान भोलेनाथ की आरती करेंगे। तो संतान सप्तमी की पूजा विधि का मेरा यह वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। और यदि आप मेरे चैनल poonam ki aastha पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe कर लीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही bell आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी आने वाली सारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम से मिल सके। कमेंट बॉक्स में जय माँ गौरी, भगवान भोलेनाथ की जय अवश्य लिखिएगा। धन्यवाद फ्रेंड्स। ओम नमः शिवाय, जय माँ गौरी।